नमस्कार दोस्तों, फिर से एक बार मैं naresh mahanand आपका life show में स्वागत करता हूं। और आज का जो हमारा विषय रहेगा दोस्तों वो है कि मनुष्य कौन है, what is humans. और इस विषय में आज हम बात करेंगे कि मनुष्य कौन है और उसकी संरचना किसने की। दोस्तों अगर हम किसी से पूछें कि मनुष्य कौन है तो उनका आंसर क्या होगा, वो क्या जवाब दे पाएंगे? क्या आपने कभी सोचा है? वो कोई जवाब नहीं दे पाएंगे। वो कहेंगे कि मनुष्य तो एक संरचना है जो, अ, ईश्वर की ओर से लोगों को वरदान है। और कुछ लोग ऐसे कहेंगे कि मनुष्य तो वनमानुष यानी कि बंदरों के संतान हैं, बंदर जो हैं वो मनुष्य के, अ, पूर्वज हैं, इस प्रकार से बात करते हैं। बंदरों से इंसान बने हैं ऐसा कहते हैं। वो सबसे बड़े पागल हैं। और जो कहते हैं कि परमेश्वर का वरदान है, परमेश्वर का स्वरूप है, परमेश्वर ने, ईश्वर ने हमें रचना किया है, तो वो बिल्कुल सही है। क्योंकि अगर हम बंदर होते तो हमारे में परिवर्तन आता और आज कितने सारे बंदर इंसान क्यों नहीं बन पाए। तो इस प्रकार से हम सीख सकते हैं। और what is humans यानी कि मनुष्य कौन है, तो गॉड्स क्रिएशन यानी कि परमेश्वर ईश्वर का एक रचना है, एक हाथों का एक सुंदर सा सृष्टि है मनुष्य। हम सृष्टि हैं। पेड़ पौधे जिस प्रकार से सृष्टि हैं, पेड़ पौधे, जल, पत्थर, मट्टी और जीव जंतु, उड़ने वाले पक्षी, पशु पक्षी, ये सभी एक सृष्टि है, क्रिएशन है God के, ब्यूटीफुल क्रिएशन। तो वैसे ही हम भी परमेश्वर के एक संरचना है, हम सृष्टि हैं जिसे परमेश्वर ने अपने स्वरूप में हमें बनाया है, ढाला है। उत्पत्ति एक का छब्बीस में लिखा है bible की पुस्तक में कि उसने हमें अपने स्वरूप में बनाया है। तो हम कौन हैं? हम गॉड्स के क्रिएशन हैं, यानी कि परमेश्वर ने अपने स्वरूप में अपने हाथों से हमें बनाया है। उस मिट्टी के पुतले में श्वास फूंक कर अपने आत्मा को हमें दिया है गिफ्ट के तौर पे। और आज हम परमेश्वर की संरचना है। और परमेश्वर ने हमें अपने स्वरूप में इसीलिए बनाया और इस दुनिया में हमें इसलिए रखा, इस सृष्टि का एक हिस्सा और एक भाग हमें दिया रहने को, जिसे हम थल कहते हैं।
आज लेकिन मनुष्य तो हर जगह रह रहे हैं, जल में, जंगल में, थल में, रेगिस्तान में, मनुष्य हर जगह फैल गए हैं। और परमेश्वर ने हमें इसलिए बनाया कि हम उसकी महिमा करें। जिस प्रकार से चहचहाते हुए चिड़िए उनकी महिमा करते हैं, जिस प्रकार से समुद्र के पशु पक्षी और जलचर ये सभी उसकी महिमा करते हैं, आसमान और जमीन उसकी महिमा करती है, तारे और सूरज और चंद्रमा उसकी गुणगान गाते हैं। उसी प्रकार से मनुष्य को भी परमेश्वर ने अपना गुणगान गाने के लिए, अपनी महिमा पाने के लिए बनाया है, ताकि हम उसकी महिमा कर सकें। मनुष्य का ये कर्तव्य है। और परमेश्वर आत्माओं का परमेश्वर है। परमेश्वर मनुष्य का आत्मा बनाता है। bible में लिखा है इब्रानियों 12:9 और जकरिया 12:1 में इस प्रकार से वहाँ पे लिखा है कि मनुष्य का आत्मा परमेश्वर बनाता है और आत्माओं का परमेश्वर है। अब हम देखते हैं कि मनुष्य, bible में यह भी लिखा है कि मनुष्य किसके समान है? एक भाप के समान है, एक कोहरा के समान है जो थोड़ा देर रहता है और सूरज निकलने पर चले जाता है। एक ओस के बूंद के समान है जो घास पर रहती है और धूप निकलने पर सूख जाती है। एक घास की तरह है जो ज़्यादा दिन जिंदा नहीं रह सकता, जो मुरझा जाता है। एक कागज की तरह है जो हवा आने पर उड़ जाता है। मनुष्य का जीवन पल ही भर का है, छोटा सा है, जिसे हम कहते हैं चार दिन की है जिंदगी, दो दिन की है जवानी। यानी कि हमारे जीवन भर का जो भी काम होता है मनुष्य, वो कुछ ही पल भर का, थोड़े दिन का होता है। और इस मनुष्य को अपने ऊपर बहुत घमंड होता है कि मैं ये कर लूँगा, वो कर लूँगा, मैं ये हूँ, मैं फलाना हूँ, मैं ढिकाना हूँ, और अपने ऊपर गर्व करता है। इस छोटी सी जान वो बहुत गर्व करता है और लड़ता है, मारता है, कत्ल करता है, खून करता है, जुर्म करता है और दुनिया में आतंक फैलाता है। परमेश्वर के बनाए हुए हम कठपुतले हैं। मनुष्य उस कठपुतली, कठपुतली को खत्म करता है, मारता है। परमेश्वर उधर क्रोधित होते हैं कि ये मेरे बनाए हुए मनुष्यों को मार रहा है। परमेश्वर गुस्सा होते हैं। मनुष्य को परमेश्वर चाहता है कि सब एक दूसरे से प्रेम करें, सब एक दूसरे से मिले रहें। हमारा जात मनुष्य इसलिए रखा गया क्योंकि हमारे अंदर सोचने की शक्ति है, समझने की शक्ति है। परमेश्वर ने अपना आत्मा दिया हमें। सोचो, समझो क्या अच्छा है, क्या बुरा है, किससे प्रेम करना चाहिए, किसके भलाई करना चाहिए। इस प्रकार से मनुष्य को वो दिमाग दिया है। और आज मनुष्य अपने आप को भगवान का दूसरा रूप मानता है। मनुष्य बहुत ही खुश होता है कि वो बहुत खूबसूरत है, बहुत तंदुरुस्त है, बलवान है और बहुत ही धनाजय है, यानी कि पैसे वाला है। और मनुष्य ये भी खुश सोचता है कि वो अपने आप को देखता है और अपने पर गर्व करता है कि मैं ये काम करता हूँ और मैं ये हूँ, वो हूँ, फलाना हूँ, इस प्रकार से अपने ऊपर गर्व करता है। और मनुष्य अपनी तुलना करता है दूसरे मनुष्यों के साथ। वो तो तुच्छ जाति के लोग हैं, वो तो तुच्छ लोग हैं, वो गरीब लोग हैं, वो गरीब तबके के लोग हैं, वो मेरे से अच्छा नहीं है, मेरे पास तो ये है, मेरे पास बंगला है, मेरे पास गाड़ी है, मेरे पास कार है, मेरे पास ये सभी चीज़ है जो जिससे मैं ऐश कर सकता हूँ, आराम कर सकता हूँ, शान और शौकत है मेरे पास। इस प्रकार से व्यर्थ का घमंड करता है। परमेश्वर बोलता है ऐसे लोगों को परमेश्वर मार देगा जो इस शरीर पर घमंड करते हैं, अपने मन पर घमंड करते हैं, अपने मन पर गर्व करते हैं। हमें ईश्वर पर घमंड करना है, भरोसा करना है। मनुष्य खुश होता है और जब तक स्वस्थ रहता है वो पाप पर पाप करता है, गंदगी फैलाता है, बुराई करता है, लोगों के साथ लड़ाई झगड़ा करता है और कत्ल और जुर्म करता है। लेकिन वो सोचता है कि उसे कोई नहीं देख रहा है, उसे इसके बारे में किसी को नहीं बताना है या सफाई नहीं देना है, उसे जज के पास खड़ा नहीं होना है। लेकिन हाँ दोस्तों, जब हम यहाँ जुर्म करते हैं, जब यहाँ हम कत्ल करते हैं या कोई वारदात होती है हमसे, तो हमें कटघरे में खड़ा होना पड़ता है और हमारा न्याय होता है जज के सामने। उसी प्रकार से जो परमेश्वर ने मनुष्य को बुद्धि दिया है इस न्याय को बनाने के लिए इस पृथ्वी में, उसी प्रकार से जब हम मर जाते हैं, हमारी मृत्यु हो जाती है, तो इस आत्मा का भी न्याय देना है, इस जीवन का भी लेखा देना है कि इस आत्मा के साथ तुमने क्या काम किया, बचपन से लेकर बुढ़ापे तक जो भी तुमने बुराई की है या जो भी तुमने भलाई की है, वो सभी चीज़ों का लेखा मृत्यु के बाद उस स्वर्ग में परमेश्वर लेगा हमसे और हमें देना पड़ेगा। हम वहाँ झूठ नहीं बोल सकते, वहाँ पूरा सभी लोगों के पास हमारा जीवन खोला जाएगा। इसने क्या-क्या किया है वो सभी बातें वहाँ पे दिखाया जाएगा। हम वहाँ झूठ नहीं बोल सकते। यहाँ हम कानून को झूठ बोल सकते हैं, अपने पत्नी को झूठ बोल सकते हैं, अपने बच्चे को झूठ बोल सकते हैं, समाज को झूठ बोल सकते हैं, लेकिन हम वहाँ पे झूठ नहीं बोल सकते। इस बात को याद रखें। आज हम ये सोचते हैं कि आने वाला समय हमारे लिए बहुत अच्छा होगा। हम सोच के रखें हमारे फ्यूचर को, हम फ्यूचर प्लानिंग करते हैं, हम इंश्योरेंस कराते हैं, हम फिक्स डिपॉजिट करवाते हैं, हम अपने लिए ज़मीन खरीद के रखते हैं, फ्लैट खरीद के रखते हैं और इस प्रकार से अपना भविष्य को हम खुद बनाते हैं। हमारी सोच और परमेश्वर की सोच जमीन और आसमान का फर्क है। दोस्तों, हमें इस बात का ख्याल रहना चाहिए कि इस जग में तो हम जो कुछ करना चाहे कर सकते हैं, लेकिन उस जग में इस जग का, इस जग का जितने भी कार्य है उस जग में हमें घुसने देगा कि नहीं, रहने देगा कि नहीं। यानी कि दो जग होते हैं, एक पृथ्वी लोक और एक स्वर्ग लोक। नर्क लोक की मैं बात नहीं कर रहा हूँ, लेकिन आज अगर हम किसी से पूछें कि आपको कहाँ जाना है, स्वर्ग जाना है या नर्क जाना है, तो वो क्या कहेगा? स्वर्ग जाना है। इसलिए मैं कॉमन सेंस वाली बात कर रहा हूँ कि हम जितने भी कार्य करते हैं यहाँ से वहाँ लिखे जाते हैं, क्योंकि हम पापी हैं। हम इस दुनिया में रहते हैं, पाप से दबे हैं, हर रोज धीरे धीरे पाप करे जा रहे हैं, करे जा रहे हैं, करे जा रहे हैं। कोई किसी को देख रहा नहीं है, पूछ रहा नहीं है। ना जाने कितने का खून किए जा रहे हैं, ना जाने कितने के साथ तलाक हो रहा है, बलात्कार हो रहा है, ना जाने कौन किसको मार रहा है, ना जाने कहाँ कहाँ क्या क्या नहीं हो रहे हैं, कितने बच्चों के किडनी और हार्ट चोरी हो रहे हैं, ना जाने क्या क्या नहीं हो रहे हैं। इस प्रकार से बहुत सारे लोगों के मन में बुराइयां भर रही हैं। आज हम और हमारा खानदान पापी है। आज हम और हमारे बच्चे, हमारे परिवार, हमारे समाज में पाप फैला हुआ है और पाप से सिर्फ छुटकारा एक ही देगा, वो है प्रभु यीशु मसीह, उद्धार करता, मोक्ष करता। क्योंकि आपने कभी नहीं सुना होगा कि पाप से उद्धार और मोक्ष कैसे प्राप्त होता है, पापों से छुटकारा कैसे मिलता है। कोई भी धर्म हमें नहीं बताता। वो तो कहेंगे कि जब तक चौंसठ योनि पार करके आप नहीं आते हैं तब तक आपका मुक्ति या उद्धार नहीं हो सकता। चौंसठ योनि यानी कि चौंसठ बार आप माँ के पेट से पैदा होंगे। और कोई कहता है सात जन्म लेना पड़ेगा। अब यहाँ सात जन्म और चौंसठ योनि यानी कि यहाँ पे सात बार और फिर यहाँ पे चौंसठ बार पैदा होना पड़ेगा बोलते हैं। तो यहाँ पे क्या है, लोगों को कंफ्यूज किया जा रहा है। आप सत्य को जानिए, प्रभु यीशु मसीह ही वो व्यक्ति हैं जो हमें पापों से छुटकारा दे सकते हैं, उद्धार और मोक्ष दे सकते हैं। दुनिया में और कोई ऐसा व्यक्ति नहीं जो उद्धार और मोक्ष दे सके। प्रभु यीशु मसीह कहते हैं मार्ग, सत्य और जीवन मैं ही हूँ। bible में लिखा है कि उद्धार सिर्फ एक ही नाम पर है, वो है प्रभु यीशु मसीह। और जो प्रभु यीशु मसीह का नाम लेगा वो उद्धार पाएगा। और पृथ्वी पर रहते हुए हम जितने भी कार्य करते हैं वही हमारा मृत्यु के बाद फैसला करता है। वही मृत्यु के बाद फैसला करता है कि हमें अनंत जीवन मिलेगा या अनंत नरक के आग में झोंका जाएगा। वही कार्य जो कार्य अभी हम जीते जी कर रहे हैं, मृत्यु के बाद हमारे आत्मा का न्याय होगा।
सभी बेखौफ घूम रहे हैं, बेखौफ बेधड़क पाप किए जा रहे हैं, कोई रोकने वाला नहीं है सोचते हैं, लेकिन उन्हें पता नहीं है, वो बेचारों को पता नहीं है, वो अज्ञान में पड़े हुए हैं। परमेश्वर ऐसे लोगों को नरक के आग में झोंकेगा। यहाँ की कानून जिसे सजा नहीं दे पाती है, यहाँ का कानून अंधा है, लेकिन ईश्वर का कानून साफ है। वो ऐसे पानी की तरह साफ है, वो दर्पण के तरह साफ है कि आर पार पूरा दिखता है। मनुष्य बंद कमरे के अंदर जो कुछ भी करता है परमेश्वर उसे देखता है। और सबसे बड़ा पाप है मनुष्य का जीवन का, अपने ईश्वर को छोड़ वो दूसरे इंसानों के बनाए हुए कठपुतली और बनाए हुए हाथों से, कलाकार के हाथों से बनाए हुए मूर्तियों की पूजा करता है। ऋग्वेद में लिखा हुआ है कि जो परमेश्वर को छोड़ और किसी की उपासना करता है उसे घोर नरक में डाला जाएगा। मतलब ईश्वर को पूजना छोड़ करके वो देखी हुई वस्तुओं को पूजता है जो दिखता है आंख से, ऐसे लोगों को घोर नरक में डाला जाएगा, ऋग्वेद हमें बताती है। तो इस प्रकार से लोग यहाँ पे पाप पर पाप कर रहे हैं। और यहाँ पे वेदों में जैसे कि लिखा हुआ है गायत्री मंत्र, गायत्री मंत्र लिखा हुआ है और ऋग्वेद में लिखा है, ये गायत्री मंत्र है कि ओम भूर्भुवस्वः तस्य वितुर्वरेण्यम भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदया। यानी कि इसका अर्थ है कि जो ईश्वर हमें मुक्ति और उद्धार और शांति देता है, जो ईश्वर इस सृष्टि की रचना किया है, जो ईश्वर हमें बचाता है, हमारे पापों को क्षमा करता है, उस एकमात्र एक ईश्वर की हम उपासना करते हैं और गीत गाते हैं। लेकिन यहाँ पे 33 करोड़ देवी देवता हैं, 33 करोड़, सिर्फ भारत में ही 33 करोड़ देवी देवता हैं जिसकी लोग बहुत सारे उपासना करते हैं और गायत्री मंत्र गाते हैं। लेकिन गायत्री मंत्र एक ही ईश्वर के बारे में बताता है। तो वो ईश्वर कौन है उसे जानना जरूरी है। उसका अस्तित्व नहीं होता, उसका मुंह नहीं होता, उसका नाक नहीं होता, उसका शरीर नहीं होता, या उसे कपड़ा नहीं पहनाया जाता। वो अनंत ज्योति है, वो आग है, वो पवित्र आत्मा है जिसे देखा नहीं जाता, जिसे महसूस सिर्फ किया जाता है। वो परमेश्वर का आग, वो अनंत ज्योति, वो अग्निमय जो सूरज को शक्ति देता है हमें प्रकाश देने के लिए। यहाँ हम सृष्टियों की पूजा करते हैं। मनुष्य जाति सृष्टि की पूजा करता है, पेड़ का, पौधे का, पत्थर का, लोहे का, चंद्रमा, सूरज, तारे, हवा का, मतलब जो कुछ भी हमारे आंखों में दिखता है वो सब पूजते हैं, यहाँ तक कि चूहों का भी पूजा किया जाता है और जानवरों का भी। इस प्रकार से लोग कर रहे हैं आज अपने जीवन में और उन्हें वो सच्चाई से अलग हो चुके हैं। ईश्वर का डर किसी को नहीं है, ईश्वर की तड़प किसी को नहीं है। जब किसी के अंदर दुख आता है, परेशानी आता है, तो मुंह उठा के आ जाते हैं ईश्वर के पास। अपने कर्म को नहीं झांकते कि वो क्या काम किए हैं, इसलिए उनको ऐसा सजा मिल रहा है। वो अपने कर्म को नहीं झांकते। लेकिन किसी को बच्चा नहीं हो रहा है, किसी को परिवार में कोई तकलीफ है, किसी को और कुछ परेशानी है, तब ईश्वर के पास आ जाते हैं। सिर्फ ईश्वर से मांगते रहते हैं, मांगते रहते हैं। लालची की तरह मनुष्य लालची होता है और सिर्फ मांगना कभी नहीं छोड़ता है, वो मांगते रहता है। जब से पैदा होता है तब से मांगता है, दूध मांगता है जब पैदा होता है तो इसी प्रकार से वो बचपन से बुढ़ापा तक सिर्फ मांगते रहता है, मांगते रहता है। और लोग ईश्वर से सिर्फ मांगना सीखे हैं, ईश्वर को कुछ देना नहीं सीखे हैं। ईश्वर को देना है तो दिल दो, ईश्वर को अपना दिल दो, अपना मन दो, अपने मनों को साफ करो और अपने जीवन को पवित्र करो। लोगों के साथ भलाई करो और परमेश्वर के साथ संगति करो। परमेश्वर तुम्हें हर एक प्रकार के बीमारी, हर एक प्रकार के परेशानी और हर एक प्रकार के समस्याओं से तुम्हें मुक्त करेगा, वो कहता है। और यहाँ पे bible में लिखा है, क्योंकि परमेश्वर ने जगत से ऐसा प्रेम किया कि उसने अपना इकलौता पुत्र दे दिया, ताकि जो कोई इस पर विश्वास करे वो नाश ना हो परंतु अनंत जीवन पाए। तो अनंत जीवन पाना है, जिसको उद्धार और मोक्ष चाहिए, हर एक परेशानी से मुक्त होना है, उसे हर एक समस्याओं से लड़ने की शक्ति पाना है और सामर्थ्य चाहिए, तो वो प्रभु यीशु मसीह को अपनाए, प्रभु यीशु मसीह को ग्रहण करे और आने वाले समय में वो अपने आत्मा को बचाएगा और न्याय के दिन परमेश्वर के सामने निष्कलंक और पवित्र और पाक खड़े होकर के वो परमेश्वर की महिमा करते रहेगा। तो दोस्तों, आज हमने जाना कि मनुष्य कौन है और वो क्या करता है और उसका क्या होगा, ये सभी बातें हमने जाना। तो इसी प्रकार से हमारा चैनल देखते रहें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। हम नए नए वीडियो के साथ life show में आएंगे और नए नए सब्जेक्ट पर चर्चा करेंगे। हमें व्हाट्सअप करें, हमें ईमेल करें और हमारे साथ चैट करें और परमेश्वर की नए नए जानकारी प्राप्त करने के लिए हमारे life show को देखना ना भूलें। और तब तक के लिए मैं आपसे अलविदा लेना चाहता हूँ। परमेश्वर आप सभी को आशीष दे। नमस्कार, गुड बाय।